अगर आपको अच्छी लग रही है वीडियो तो काइंडली सब्सक्राइब एंड लाइक शेयर कॉमेंट भी जरूर करें I will I love when you guys comment and tell us about किस तरह कांटेंट आप देखना चाहते हैं and keep supporting us Assalamu alaikum khawateenah hazraat क्या हाच चाल है ठीक ठाक है हाँ भई तो कैसे हैं आप लोग तो वो तयार हैं आप लोग एक और चोटे से ट्रप के लिए तो हम आज जाने लगे हैं बैंककोक से थोड़ा सा दूर जादा नहीं सिर्फ दो गहंटे की दूरी पे पीच पे वाहें सुबह के इस वक्त बज रहे हैं पोने साथ तो बजने वाले और आप आपसे पहुंचना है आप जासे देख सकते हैं वाइट वाइट शेट में नहीं नहीं तो यह मेरी कंपनी का लोगो है और एक कंपनी का ट्रिप हो रहा है और सारे कंपनी वाले लोग मत बजा रहे हैं सुबस अब आपका बाइट फुल नेंद में उठ गया बस सब त्यारी है तो पैकिंग शेक अब निकर ली है वह आपको दिखाते हैं शेक तो त्यार है ओल सेट और बस अब निकलने की का रहे हैं दो गहंटे दूर बीच पर जाके वाहन पर पार्टी को रहे वाली है सब्सक्राइब निकलने से पहले एक दो तीन बात है आपको और बता दे ट्रैवल कर रहे हैं थूर बस अब बस कैसी होगी वह एक सप्राइज है मेरे जो गैस है वह एक डबल डेकर बस होगी वह काफी खुली डूली आली शांस ही होगी उमीद तो है मतलब कि मैं आपको यहां पर कह रहा हो आगे जाके पताने अब कैसी हो ठीक है दो गहंटे में उदर हम पहुंच भी जाएंगे तो हौहन के बारे मैं थोड़ा सा बता चाहते है ना ज्यादा वतलब कि उनको शोर शराबा अफरात अफरी नहीं चाहिए बस बीच चाहिए तो वह है नहीं इस दप्लेस टूगो तो आफिस का यह जड़ी देर से प्लान हुआ था फाइनली इट्स हैपनिंग यह चिलिंग होगी अच्छा खाना होगा आपको नह हम लोग जा नहीं पा रहे थे तो everyone was really really excited और और आखिरकार वो दिन आई गया कि यह ट्रिप प्लान हो गया 10 जून 2023 तो सुबह सुबह भाई साथ बजे हम लोग त्यार शेयर होके office in office पहुंचे हर बंदा नीज में था सुबह साथ बजे यार कौन उठता है वो भी Saturday वले दिन और हमारे लिए बस किराई गई थी बड़ी आलेशान जबरदस्त डबल टेकर फुल लग्जुरी वली स्टाइल वली बस गर बैंकॉक से कहीं भी जाना चाहते हैं तो इस तरह की बसे काफी सारी अवेलेबल होती है तो इस तरह की बस हमारे लिए करवाई गई थी बड़ी जैसे आपको बताया बड़ी कमाल बस थी और हमने मैचिंग शर्ट्स भी पहने ही थी सबने तो हम बड़े कार्टून से लाग रहे थे सारे लेकिन अब कंपनीज का अगर आपने एक से ट्रिप देखा तो सारे एक ज कोड़ी सी फ्रेंच फोकस्ट है मतलब के जो CEO है वो भी ही इस फ्रेंच और काफी सारे फ्रेंच लोग है तो एक कोसांड जो है वो कंप्लिमेंट कर रहा था हमारे इस ट्रिप को तो बस के ओपर हमने पहली हमारी अरी अक्टिविटी वी इंट्रट्शन हमारे दैन भाई सा यह इस अधिशिया प्राइस विश्वा यह रहा फारे जा रहा थाए जिए अच्टेविटी नई जोड़ी खरता है उसके अंडर वी काफी डाइवर्स है ही इस था यह द दैन ते लिए तो पहली पहले पहली पहले हम नहीं शुरु कर और पहली एक्टिविटीम ने के बारे में कुस्चिंस ते लोगों से पूछा है यहां पर काफी शूगर लगा काफी इंट्रेस्टिंग सवाल थे आपका भाई वस वन अफ दे होस्ट्स तो हम भी सवाल का रहे थे लोगों को के लिए नेक्स्त क्यूंस गाई नेंप टू अपार क्लाइंस यह शून अजेपी हाइर वेबसाइट्ट थे उसका नेखेड़ फिर फेला स्टॉप हमने किया वहाँ पर उतर के फिर सेवन एलेवन से चाई शाय लिया हमने अब भी तो पहला स्टॉप कर लिया है और सारे कंपनी वारे में निकल गए है यहां पर 10 मिनेट स्टॉप करेंगे और आकर चलेंगे हमारे कुछ और भी दोस्ते हमारे साथ कुछ पाकिस्तानी एक अदर दोस्त भी थे उनको भी हमने वीडियो में आपको दिखाया अबैद भाई साब तोड़ी थोड़ी है वाके मौसम अच्छा है वाइट बाइट शर्ट स्टे ऑसम बैद भाई साथ हमारे साथ है फिर तश्वीक हमारा एक बंगला देशी दोस्ता तो वो अपनी वाइफ के साथ आया वाथा ट्रिप पे फैमिली फ्रेंडली ट्रिप है बस आप समझ गया होंगे बस पे आ के फिर हमने इस टॉप के बाद बापिस बास पर चड़ाई और फिर हमारी सेकंड एक्टिविटी शुरू ही जो कि थी म्यूजिक अब आपने नाइस एक्टिविटी के अंदर म्यूजिक को गेस करना है कि यह लिरिक्स बोलेगी सीरी असल में जो आपको पॉइंट्स मिलेंगे अब जो बंदे जिसके हाइस पॉइंट्स है उसको भाई कूपॉन भी दिया गया था आपके बाई को कॉम्पॉन अब काई वाज वेरी गुड होस्ट शुगल शुगल लगा रहे थे हम भी तो दूसरा दूसरी गेम की फिर दूसरा स्टॉप हुआ मैं फ्रेंच फ्रेंच फ्रेंड पॉर उसके बाद सारे थागे और अब बस थासीन सब सब के दिल में ही था कि बाई पॉन जाएं अब हम और आखिरकार वही हुआ फिर हम तकरीबान बारा बजे हुआहन पहुँचके थे तो हमारे लिए एक बड़ा ही जबर्दस लंच के हम रनीट करने के बाद ही हमने हमेने अकरिविटीज करने से पहले मतलब जैसे ही कोंचे थे हम ने टेकिन किया हम उसके बाद हमारा Something कि आःट तो इस 형 कि अःट करूद्ध 할ूमरे ले लिए लिय ती साहत हमने कुछ राइस ले लिय थे सम चिकन सैलीड और एक बड़ा ही जाता ही आपको एक प्यारा सा पूल ग्रीद करता है और इर्दगर्दो खेल रहे हैं और सामने बीच का भीउ है मतलब कि आर अगर आप वाहिन जा रहे हैं और आपके पस बीच हाउस नहीं है तो फिर क्यू जा रहे हैं तो वहां पर पहुंच गे हमारा जो हर बंदे को एक रूम लॉट हुआ का जो उसकी हमें चाबीचा भी दी गई और हमने चेक इंड के सीन्स भी बहुत ही सेक्सी थे बाई हम पहुंच गया है बालकनी से दिखा रहे हैं आपको होटेल का और यह है हमारा कमरा कि एक आदे हमारे रूम मेट हैं आज हमारे साथ कॉंग से हैं कमरे में चेक-इन हो गया है हम यहां पर थोड़ा सा समान समून रखके नीचे जाएंगे और लंच करेंगे बहुत बूख लग रही है बारा बज़रें इस वक्त दुपहर के हमें लग रही है बूख बीच थो करना चाना खाके फिर बीच पर चिलिंग करेंगे फिर कुछ एक्टिविटीज प्लाइन है लेट सी थनकेल की बारिश है मोसम गुट है और फूल स्टैग रूम का हब जबरदास बैड किचन नहीं था बाकी सब कुछ ही था तो उसके बाद चेक-इन करने के बाद हमारे बाल रूम हॉल वह बहुत है तो वहां पर बलाया गया वहां पर टीम बिल्डिंग एक्टिविटीज की एक मुटलिफ जैसे में एंजिनिरिंग टीम से मेरा तालॉक है तो मेरे साथ जो जिनोंने टीम आप किया था मार्केटिंग के लोग थे सेल्स एचार टीम मतलब कि बि तो आपको नजर भी आएगा लिखके भी अमने लगाया वात एक जगह पर यहां पर हम जब एक्टिविटी का रहत हैं तो इन एक्टिविटीज का बेसिकली मकसद यह था कि आप अपनी टीम के साथ अच्छी तरीके से क्लाबरेट करें लोगों को समझें तो उस टीम बिल् चॉप्स्टिक पकड़के मैं जो नट होते हैं उनको स्टैक कर रहा था भाई इतना ही जी नहीं होता है फिर हमने एक बड़ा सा एंड में बड़ा सा ट्रैक बनाना था गाडियों वाला उस पर गाड़ी चलाने थी ओवर लेकिन मज़दार था बहुत फ़ान था हमने हमने क कफी कुछ सीखा कुछ लोगों के बारे में लोगों साथ को इंटरैक्ट किया फिर हमारी टीम बिल्डिंग एक्सराइज तकरीब में कुछ शाम पांच बेक खतम हो गई अब सारे कहते चलो यार बीच पे चलते हैं and they wanted to drink तो वहां पे चले गए और वहां पे बैठके तो ब अब प्लैना है तो अगला जो प्लैन था नहीं आप इस अगला प्लैन था रात के डिनर का था रात वराशन कीन है को कि आज तो और दीनर के वहां दो पास्टा बिफ स्टेक्ट, चिकन स्टेक् व्राइड फिश मतल economy फुल भूफ वला सीन था और बड़ा ही जबरदस रेस्टान था सम बीफ स्टेक्स और चिकन स्टेक्स॥ पास्टा बड़ा जबरदस था और इसके साथ-साथ च़́री अन दिटॉप आप आप वहां पर लाइव अपना पीजा बनवा सकते थे वह पीजा भी हम लोगों ने बड़ा ही जबरदस्त खाया इसके बाद हमारा डिनर एंड हुआ और फिर आफ्टर पार्टी आती है कि रात 11-12 बजे हम लोग हमारे होटल के सामने वेली जो बीच है उस पर पहुंचे अपना सेट अप ले कि आया वा था वो सारा जो सेट अप होता है म्यूजिक मिक्सर तो वो भाई रात के बारा बजे बीच के सामने अंधेरे में थोड़ी सी अपनी रोशनी करके हम अपना पार्टी का रहे है मतला कि we don't need a club हमने खुद ही हम जा जाते हैं वहाँ पर पार्टी चुरू हो जाती हैं वही से लोग इंजॉय कर रहे हैं वहाँ पर बैटके हम ताशाज खेल रहे थे डांस कर रहे थे पानी में जाके कुछ एक अधर बंदा गोता भी लगा रहा था जिस विट वस वेरी फ पर बंदा ऑज खेल झाल कर रहे हैं वहाँ